film गहराइयों की तारीफ करने के चक्कर में अनन्या पांडे ने शाहरुख की रोमांटिक फिल्मों को बकवास कह दिया और कहा कि वो आइडिया, वो कंसेप्ट बिल्कुल गलत था। हमने देखा कि किस तरह से शकुन बत्रा ने फिल्म गहराइयों में उलझे हुए रिश्ते की कहानियां दिखाने की कोशिश की, जहां पर बहन को अपनी बहन के फियांसी से प्यार हो जाता है और दोनों के रिलेशनशिप चालू हो जाते हैं, दोनों के बीच फिजिकल और सेक्सुअल रिलेशन हो जाते हैं। फिल्म की सोशल मीडिया पर काफ़ी निंदा की गई है। एक सेक्शन को ये फिल्म पसंद आई है, लेकिन ज़्यादातर कैटेगरी ने फिल्म को रिजेक्ट कर दिया है। इसी बीच फिल्म के लिए सक्सेस पार्टी भी रखी गई और अनन्या और deepika इस फिल्म को जोर शोर से प्रमोट कर रहे हैं। अनन्या ने फिल्म के बारे में बात करते हुए ही एक इंटरव्यू के दौरान यहाँ तक कह दिया कि जो गहराइयों में दिखाया गया है वो प्रैक्टिकल चीज़ है। आपके पार्टनर्स एक ज़िंदगी में एक ही नहीं रहते हैं, वो बदल सकते हैं। लेकिन शाहरुख की फिल्मों में जो दिखाया जाता है कि एक ही पार्टनर उसी के साथ ज़िंदगी बिताना चाहते हो, उसी को आप पागलों की तरह चाह रहे हो और पीछे पड़ रहे हो, उसके लिए वो सब काम कर रहे हो जिससे वो खुश हो सके, वो कॉन्सेप्ट गलत है, वो आइडिया सही नहीं है। अनन्या पांडे ने कहा कि जब मैं बड़ी हुई तो शाहरुख की फिल्में देखकर ही बड़ी हुई और तब से मेरा सपना रहा कि मेरी ज़िंदगी में भी कोई ऐसा आदमी हो जो मुझे पागलों की तरह प्यार करता हो और हमेशा मुझे प्यार भरी निगाहों से ही देखता हो। लेकिन बड़े होकर समझ आया कि एक आपसी अच्छे रिश्ते के लिए नज़दीकियाँ और दोस्ती होनी, समझ होनी बहुत ज़रूरी है। रिलेशनशिप्स के बारे में बात करते हुए अनन्या ने कहा कि मुझे लगता है कि एज अ पार्टनर आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से मिल सकते हो और इस दौरान आपको सबसे पहले अपने बारे में सोचना चाहिए। अगर आप सेटल नहीं होना चाहते तो इस बात को गलत तरीके से नहीं लिया जाना चाहिए। मैं शायद इन सभी चीज़ों को कैजुअल तरीके से नहीं देखती, लेकिन अगर आपको किसी चीज़ से खुशी नहीं मिल रही तो वो चीज़ आपको कभी भी संतुष्ट नहीं करेगी। तो अनन्या का कहना है कि शाहरुख की फिल्मों ने रोमांस को लेकर, प्यार को लेकर गलत आइडिया दिया, जबकि गहराइयों ने रिलेशनशिप्स की सच्चाई बताई है। आपको क्या लगता है, अनन्या ने जो पॉइंट कहा है वो सही है? आप उससे अग्री करते हैं या आपका विचार कुछ और है? कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।